जिन्देगी में बहुत सारे लोग बहुत कुछ नहीं कर पाते हैं क्योंकि उन्हें डर लगता है डर, fear डर कहते हैं public speaking का डर है किसी को मौत का ज़्यादा डर नहीं रहेगा लेकिन public speaking का डर है कहते हैं सबसे बड़ा fear है fear of speaking in public मैं नहीं जानता हूं यह सही है कि गलत है लेकिन एक बात जानता हूं कई धंदेवाले कई इंसान कई प्रोफेशनल और कई इंडिविजल्स जिंदगी में आगे नहीं बढ़ सके क्योंकि उन्होंने कदम में लिया और कदम इसलिए नहीं लिया क्योंकि उन्हें डर लगता थ डर क्या है और डर किस तरह से मैनिफेस्ट करते हैं लोग और डर के वज़े से क्या क्या होता है यह बहुत ही सुन्दर सीडी फियर मल्डिप्लियर में मैंने कहा है है दर के कितने डरवाजे होते हैं है कि और हो दर्वाजों को कैसे तोड़ना है उसके बारे में मैंने एस सीडी में बताया हूँ इस सीडी के अंदर मैंने आर्ट ऐसे मंत्र बताए है जो आप अगर एक fear multiplier, fear multiplier वो होता है जो जिन्होंने डर पे काबू पा लिया, इनों बोलते हैं डर के आगे जीत है, वो cd में आपने देखा होगा, मतलब टेलिविजन में आपने देखा होगा, कि डर के आगे जीत है, क्योंकि डर के आगे जीत ही है, लेकिन डर के आगे जीत क लिए आपको आठ सीजे करनी पड़ेंगे जिसको बोलते हैं फियर मल्टिप्लायर के आठ मंत्र और वो तीन डिफेंट टाइप के दरवाजों को खोलता है और वो दरवाजे क्या है यह आपको जानना है यह सुन्दर सीडी को देखिए बार बार देखिए अनेक बार और जब आप यह देखेंगे तो स्लोली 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 डर का एक एक दरवाजा आप तोडएंगे और फिर एक ऐसा मौसम रहेगा आपकी जिंदेगी में कि डर क्या है आपको मालूम ही नहीं होगा कोई भी चीछ से आप नहीं डरेंगे कोई भी डिसीशन से आप नहीं डरे कोई भी इनसान से नहीं डरेंगे, कोई भी सिटुएशन से आप नहीं डरेंगे, और अगर डरेंगे नहीं, तो हमेशा आगे बढ़ते रहेंगे, क्योंकि जो डर गया, सम्झो मर गया. This is Santosh Nair, all the very best.